हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और स्वागत है आपका हमारे channel Lata and Shankar blog में। देखिए आज अभी सुबह का सारा काम हो चुका है मेरा और आज दीदी लोग जो है वो घर जाने वाली है और काफ़ी दिनों से वो हमारे साथ रह रही थी, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है कि वो अचानक से जा रही हैं और सारे बच्चे लोग भी चले जाएंगे, घर पूरा अकेला हो जाएगा, शांत हो जाएगा। अभी वो लोग तैयारी कर रहे हैं जाने का और अभी मुझे थोड़ा काम है क्योंकि दीदी लोग जाने वाली है तो सब कुछ जल्दी जल्दी करना पड़ रहा है, इसीलिए बने रहिए हमारे साथ, फिर मिलते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, ये एक तोता है हम लोग के अमरूद के पेड़ में। देखिए कितना अच्छा खा रहा है, पता नहीं आप लोग को दिख रहा है कि नहीं। देखिए ये तब से अमरूद खा रहा है, अभी तक एक दो अमरूद खा चुका है और अभी भी खा ही रहा है। और आजकल ना तोता ज़्यादा देखने के लिए मिलता भी नहीं है, पता नहीं ये किधर से आया है। नहीं तो पहले बहुत सारा तोता रहता था, लेकिन अभी उतना ज़्यादा देखने के लिए मिलता नहीं है। और देखिए कितने अच्छे से खा रहा है ये तोता।
देखिए फ्रेंड्स, जाने के लिए जो है सारा तैयारी हो चुका है और उसके लिए ऑटो बुक किए हुए थे और सब ऑटो भी आ चुका है और सब लोग जाने के लिए रेडी भी हो चुके हैं। बस थोड़ी देर में सब निकलने वाले हैं। और Isha जो है वो बहुत ज़्यादा रो रही है कि हमको भी साथ में जाना है। देखिए सारा सामान जो है गाड़ी में सब लोड हो चुका है और सनी, सोनम और मेरे जो बड़े भांजा हैं वो भी जाने वाले हैं। वो कभी वीडियो में आते नहीं हैं पर आज वो वीडियो में आए भी। देखिए यही मेरे बड़े भांजा हैं, दीदी के सबसे बड़ा बेटा है ये। और सब लोग जाने वाले हैं पर Isha जो है वो बहुत ज़्यादा रो रही है। देखिए ये अपने चाचू का गोदी में है पर ये उतर ही नहीं रही है। और ये तो एक बार बोले कि इसको साथ में ले जाते हैं पर इन लोग को जमशेदपुर जाना है और इतना दूर वो मेरे से रहेगी, फिर अचानक से अगर ये बोल देगी कि हमको मम्मा पास जाना है तो फिर कैसे मतलब वहाँ से लेके आना होगा। इसी वजह से इसको जाने नहीं दिए पर बहुत ज़्यादा रो रही थी ये। और जाने के बाद भी ये बहुत ज़्यादा royi, इसको चुप कराना मुश्किल हो गया था। ये वीडियो भी बनाने के लिए नहीं दे रही है। और देखिए दीदी भी जा रही है। और देखिए Isha यहीं पर मम्मी का गोदी में है।
चल जल्दी निकल, जल्दी निकल, दो दो गेट करो। हे हे हे
नहीं रोना, शांत होना।
नहीं नहीं अब आएँगे तो हम लोग जाएँगे। अभी हम लोग जाएँगे।
कि जब दीदी थी साथ में तो हम लोग सारा काम साथ में करते थे और काफ़ी लंबा टाइम हम लोग इतना साथ में रहे हैं तो सच में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। मुझे तो बहुत रोना आ रहा था, पर मैं रो नहीं पाई क्योंकि अगर मैं रो जाती तो फिर साथ में सब सब लोग ही रोने लगते, इसीलिए बहुत कंट्रोल किए खुद को, रोए नहीं। पर फिर भी Isha को देखकर सच में बहुत रोना आ रहा था, फिर भी उसको हम चुप करा रहे थे। और देखिए बहुत बुरा पल है ये, सच में बहुत अच्छा नहीं लग रहा है बिल्कुल भी। और अब फ़ोन से ही बात हो सकता है बस। और ये लोग को टाटा पहुँचने में मतलब रात भी हो जाएगी और पर फ़ोन से बात होता ही रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी दीदी लोग जा चुकी है और अभी शाम का टाइम हो रहा है और अभी शाम के पाँच बज गए हैं और मैंने अपना सारा काम ख़त्म कर लिया है और मैं तैयार हो गई हूँ क्योंकि अभी मुझे मार्केट जाना है थोड़ा सा। अभी आरव के पापा आए नहीं हैं, अभी थोड़ा देर में वो आ जाएंगे और उसके बाद हम लोग मार्केट जाएंगे। आरव के लिए बस कुछ गर्म कपड़ा ख़रीदना है क्योंकि ठंड अब लगती है सुबह सुबह, तो वो तो बच्चा है ना, इसीलिए उसके लिए गर्म कपड़ा ख़रीद कर ले आएंगे। हाँ, ये मैं उसके लिए कपड़ा क्या-क्या ख़रीदूँगी मैं आपको कल के ब्लॉग में दिखाऊँगी। तब तक के लिए बाय। और प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं और हमारे वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा।